Hey everyone, welcome to arts study made easy. This is Priyanka. तो हमारी Class 8 की Geography Series चल रही है, जिसमें हम Class 8 Geography को चैप्टर वाइज डिस्कस करते हैं। जो हमारी ncertgeography की Class 8 की, उसको हम चैप्टर वाइज डिस्कस करते हैं। तो हमारी इसी सीरीज़ में आज हम कंटिन्यू करेंगे हमारी Class 8 Geography के chapter number 2 land, soil, water, natural vegetation and wildlife को। इस चैप्टर का आज हमारा सेकेंड Lecture है। इसके पहले हमारा एक Lecture हो चुका है। उस Lecture में हमने डिस्कस किया था, एक शॉर्ट स्टोरी थी माम्पा और पीटर की, उनकी लाइफस्टाइल की, और Land का कैसे हम यूज़ करते हैं वो टॉपिक हम लैंड रिसोर्स को हम स्टार्ट करे थे। आज हम उसी टॉपिक को आगे कंटिन्यू करेंगे। उससे पहले एक इंपॉर्टेंट बात, अगर आप हमारे लेक्चर्स नहीं देखे हैं या जैसे देखिए हमारी क्लास 6 की पूरी मतलब, अ, सोशल साइंस के सब्जेक्ट्स कंप्लीट हो चुके हैं, क्लास सेवन्थ के चल रहे हैं, तो अगर आप ये सब नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से देख लीजिएगा। और अगर आपको हमारे लेक्चर्स की पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से पीडीएफ्स डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हमारे आज के Lecture को। तो जैसा कि मैंने बताया कि पहले वाले Lecture में हमने स्टार्ट किया था लैंड रिसोर्स को, कि मतलब हम उसको कैसे यूज़ करते हैं, क्या कैसे उसको कंजर्व करना है, ठीक। बेसिकली इस चैप्टर में जितने भी हमारे Natural Resources हैं उनको हम एक एक करके उनका यूजेस देखेंगे, उनका इंपॉर्टेंस देखेंगे, प्लस उनका कंजर्वेशन देखेंगे। तो आज हमारा वही कंटिन्यू है टॉपिक। तो इसमें आज हम पढ़ेंगे Land का यूज़, मतलब हम Land को किस किस तरीके से यूज़ करते हैं। तब भाई देखिए Land हमारी हम कैसे यूज़ करते हैं, भाई हम उसमें घर बना रहे हैं, बिल्डिंग्स बनाते हैं, हमारे फॉरेस्ट हैं उनमें हम मतलब जो भी हमारे 30% Land है हमारी अर्थ में उसको हम बहुत अच्छे से यूज़ कर रहे हैं। देखिए land is use for different purposes, यहाँ पे बता रहा है कि Land जो है वो कई पर्पजेज़ को लेके यूज़ करते हैं। जैसे हम, जैसे कि क्या क्या लिखा है यहाँ पे देखिए, एग्रीकल्चर हो गया, forestry, mining, building houses, roads and setting up industries. यहाँ पे कुछ यूजेस बताए हैं Land के कि भाई देखिए आप घर बना लिए, ठीक, हमारे Land में ही एग्रीकल्चर होता है, फॉरेस्ट भी हमारा उसी का है, माइनिंग भी हम लोग उसी में खुदाई करके सब अपने जो भी मिनरल्स या न्यूट्री वो मिनरल्स वगैरह हैं या एलिमेंट्स हैं वो हम निकालते हैं, देन हम उसी के ऊपर बिल्ड हाउस बिल्ड करते हैं, रोड्स बनाते हैं, इंडस्ट्रीज़ वगैरह भी वही Land के ऊपर ही सेटअप होती है। तो यहाँ पे बेसिकली यूज़ के बारे में बता रहे हैं। This is commonly termed as land use, इसी को हम land use कहते हैं, ठीक। Can you list out different ways in which Mamba and Peter family use their land. तो ये माम्बा और पीटर, तो ये देखिए फर्स्ट Lecture में हमने स्टोरी देखी थी, तो यहाँ पे बता रहे हैं कि आप इसको लिस्ट आउट करिए कि वो कैसे land use कर रहे थे। तो देखिए माम्बा जो है वो अमेरिका, अफ्रीका में रहता है, सॉरी अफ्रीका में रहता था। तो वहाँ पे उसके फादर क्या करते थे, उसी Land में उनका घर था, ठीक, हाउस था, प्लस उनके पास जो भी Land था उसमें उन्होंने कल्टीवेशन करते थे। प्लस अगर हम पीटर की बात करें तो इनकी इंडस्ट्री भी Land में थी, ये सा-, मतलब इनकी जो ये थी पीटर और माम्बा के जो भी मतलब कैटल्स वगैरह थे, जो ये लोग जानवर पाले थे, वो गेजिंग भी कहाँ करते थे, तो Land में जो ग्रास रहती थी वहीं पे जाते थे। ओवरऑल यहाँ पे डिफरेंट यूजेस हैं।
चलिए आगे देखते हैं। The use of land is determined by physical factors such as topography, soil, climate, mineral and availability of water. तो इसमें बता रहा है कि जो लैंड है वो कितना यूजेबल है, कितना उसकी यूजेबिलिटी है हमारे लिए, ये कैसे डिटरमाइन होगा, ये कैसे डिटरमाइन करते हैं हम, तो उसके फिजिकल फैक्टर पे ये डिपेंड करता है। जैसे कि वो एरिया का वो जो लैंड है उसकी टोपोग्राफी क्या है, वो फर्टाइल है कि नहीं, मतलब रॉकी तो नहीं है, या उसकी सॉइल किस तरह की है, ठीक, सॉइल हो गया, प्लस उस जहाँ पे वो लैंड है वहाँ पे क्लाइमेट किस तरह का है, उसमें कौन कौन से मिनरल्स पाए जाते हैं, प्लस उस लैंड के आसपास वाटर कहाँ पे कैसे अवेलेबल है। तो ये सब कुछ फैक्टर्स हैं, फिजिकल फैक्टर्स हैं जिनके बेसिस पे हम डिटरमाइन करते हैं कि लैंड हमारे लिए कितना यूज्ड है, ठीक। Human factors such as population and technology are also important determinants of land use pattern. तो इसमें बता रहे हैं कि अभी हमने फिजिकल फैक्टर्स की बात की, अब इसमें बता रहे हैं कि ह्यूमन फैक्टर भी बहुत मायने रखता है कोई भी लैंड की यूजेबिलिटी को बताने में, कि मतलब उस लैंड के आसपास पॉपुलर पॉपुलेशन कितनी है, टेक्नोलॉजी कितना है, डेवलपमेंट कितना है, जो भी हमारे मतलब इम्पॉर्टेंट की चीज़ें हैं वो आसपास हैं कि नहीं। तो ओवरऑल यहाँ पे बता रहे हैं कि अगर हमें कोई भी लैंड का यूज़ डिटरमाइन करना है तो हम कौन-कौन से फैक्टर्स को देखेंगे। तो अभी हमने देखा physical factor and human factor, ठीक। चलिए आगे देखते हैं। Land can also be classified on the basis of ownership. अब यहाँ पे बता रहे हैं कि भाई लैंड का हम क्लासिफिकेशन कैसे करेंगे। हमने लैंड का यूज़ देख लिया, लैंड का इंपॉर्टेंस देख लिया और अब उनका डिटर्मिनेशन भी देखा लैंड का। अब देखते हैं कि भाई लैंड को हम क्लासीफाई कैसे करते हैं। तो बेसिकली सबसे पहले तो हम लैंड को क्लासीफाई सिर्फ मतलब उसके ओनरशिप के बेस में करते हैं कि भाई उसकी ओनरशिप कैसे है। तो यहाँ पे बता रहा है कि अगर हम ओनरशिप के बेस में देखें तो दो तरह के लैंड होते हैं, एक हमारा प्राइवेट लैंड और एक commercial community land. Private land जैसे कि आप अपनी कहीं ज़मीन खरीदे, प्रॉपर्टी खरीदे, तो वो आपकी पर्सनल प्रॉपर्टी हुई, तो वो आपकी क्या हो गई, प्राइवेट प्राइवेट लैंड हो गया, ठीक। और कम्युनिटी लैंड मान लीजिए कोई गांव है, उसके आसपास कोई जंगल है, ठीक, या कोई ऐसा आ, मतलब ग्रुप है, एक ग्रुप रहता है, उनके बीच में कोई एक जंगल या कुछ भी ऐसा प्रॉपर्टी है, तो उसमें जो भी चीज़ें होंगी उन सब में पूरे वहाँ की कम्युनिटी का अधिकार होगा, ठीक। तो वैसे ही बता रहे हैं। अब देखिए देखते हैं। तो private land is owned by individuals whereas community land is owned by community for common use like collection of fodder, fruit, nuts और मेडिसिनल हर्ब्स। तो इसमें बता रहा है, देखिए वही चीज़ है कि भाई प्राइवेट लैंड एक मतलब इंडिविजुअल के द्वारा ओन किया जाएगा, उसमें उसका पर्सनल अधिकार होगा, बट जो कम्युनिटी लैंड होता है उसमें एक पूरी कम्युनिटी के द्वारा ओन किया जाएगा। किसके लिए, कैसे यूजेस, लाइक जैसे फॉडर हो गया, लकड़ी, फ्रूट, नट्स या मेडिसिन वगैरह के कलेक्शन के लिए। अब वही बात है भाई कि मान लीजिए कोई गांव है, उसके अगल बगल कोई जंगल है, तो उसमें उनका अधिकार रहेगा, ठीक। These community lands are also called common property resources. ये जो कम्युनिटी लैंड्स होते हैं इनको हम कॉमन प्रॉपर्टी रिसोर्सेज के नाम से भी जानते हैं। मतलब वो जंगल आज की डेट में तो हमारे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट का है, बट फिर भी बता रहे हैं कि जैसे वो उसका बेटर यूज़ कर रहे हैं, वो उस लोकेलिटी से बिलोंग कर रहे हैं, कम्युनिटी लैंड की हम बात कर रहे हैं।
यहाँ पे कह रहे हैं कि जो कम्युनिटी लैंड्स होते हैं उनको हम community sorry common property resources भी कहते हैं, ठीक, क्योंकि वो बहुत सारे लोगों में कॉमन है तो इसलिए इसको हम कॉमन प्रॉपर्टी Resources भी कहते हैं। चलिए, people and their demands are ever growing but the availability of land is limited. हाँ देखिए इसमें कह रहा है कि जो हमारे डिमांड है लैंड की वो दिन ब दिन बढ़ रही है। ऑब्वियसली तभी तो हमारे जो लैंड है उसके प्राइजेस बढ़ रहे हैं क्योंकि उसका डिमांड बढ़ रहा है। और लेकिन अब ये तो हम सबको पता है कि जो लैंड है वो तो हमारी अर्थ में लिमिटेड ही है, चाहे हमारी डिमांड कितनी भी बढ़ जाए बट लैंड तो नहीं बढ़ने वाला ना। The quality of land also differ from place to place. यहाँ पे बता रहे हैं कि जो लैंड की क्वालिटी है वो बहुत ज़्यादा डिफर करती है। देखिए कहीं पे लैंड लैंड हमारी ऊबड़ खाबड़ होगी, कहीं पे आप ये नॉर्दर्न प्लेन्स में देख लीजिए वहाँ पे लैंड कितनी ज़्यादा फर्टाइल है और प्लेन है एकदम, तो वहाँ पे लैंड के प्राइसेस ज़्यादा हैं क्योंकि वहाँ पे लैंड की जो अवेलेबिलिटी है, लैंड के जो आ, मतलब कैरेक्टर्स हैं वो बहुत ज़्यादा हैं, ठीक, इसलिए वहाँ पे लैंड की बहुत ज़्यादा डिमांड है। बट अगर आप यहीं कोई ऐसी जगह देख लीजिए जहाँ पे लैंड रॉकी है या प्लेट्यूज़ वाले जो रीजन है वहाँ पे लैंड की फर्टिलिटी कम है, तो इसकी वजह से वहाँ पे प्राइसेस थोड़ा कम है in the comparison of plain वाले एरिया में, ठीक। और ऐसे मतलब बहुत सारे फैक्टर्स इस पर डिपेंड करते हैं। अगर हम प्राइसेस की बात करें वो अलग टॉपिक हो जाएगा। तो the quality of land also differ from place to place. Place to places मतलब अलग अलग जगह जगह में हमारी लैंड की क्वालिटी भी बहुत ज़्यादा डिफर करती है। People started encroaching the common land to build up commercial areas, housing complexes in the urban area and to expand the agriculture land in the rural areas. तो इसमें बता रहे हैं कि भाई हम लोग अवैध कब्जा करने लगे हैं, या कह सकते हैं हम जो लैंड हमारा फॉरेस्ट वगैरह उसको काट के हम लैंड को यूज़ कर रहे हैं, या मतलब पेड़ वगैरह को काट के भी हम यूज़ कर रहे हैं। किस लिए यूज़ कर रहे हैं? उसमें कमर्शियल एरियाज़ में उसको बिल्डअप करने के लिए, ठीक, हाउसिंग या कॉम्प्लेक्सेस बनाने के लिए। अर्बन एरियाज़ में जो भी मतलब देखिए पार्क वगैरह रहते हैं ज़्यादातर, तो जो ज़्यादा यूजेबल नहीं होते, जिनके लिए ज़्यादा नहीं होते उनको अक्सर कट कर दिया जाता है वहाँ पे बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स या हाउसेस कॉम्प्लेक्सेस वगैरह, मॉल्स वगैरह बनाने के लिए, ठीक। और गांव में क्या कर रहे हैं हम लोग बेसिकली जो हमारे पहाड़ वगैरह उन सबको हम कट करके वहाँ पे हमारा क्या कर रहे हैं, हमारा फर्टाइल लैंड ग्रो कर रहे हैं, हम मतलब एरिया बना रहे हैं हमारा फर्टाइल लैंड, ठीक। तो बेसिकली यहाँ पे बता क्या रहा है हमें, ये एग्जाम्पल देके बता क्या रहा है कि भाई हमारी नीड्स बढ़ रही हैं लैंड की, ठीक, लैंड तो बढ़ने वाला नहीं है, तो जो हमारी अर्थ में लैंड मतलब प्रेजेंट है, जो पेड़ पौधों द्वारा प्रेजेंट है, कोई और भी चीज़ों के द्वारा यूज़ किया जाता है, उसको हम हटा के अपनी यूज़ को सेटिस्फाई कर रहे हैं, अपनी नीड्स को हम सेटिस्फाई कर रहे हैं, ठीक। Today the vast changes in the land use pattern also reflects the cultural changes in society. अब ये जो हमारा, हम जो ये लैंड का यूज़ कर रहे हैं इतने मतलब इतने भयंकर तरीके से हम कह सकते हैं, इतना मतलब जितना हमें ज़रूरत है उससे ज़्यादा हम यूज़ कर रहे हैं जो लैंड को, तो ये कहीं ना कहीं हमारे जो कल्चरल डाइवर्सिटी है हमारी सोसाइटी की, उसको भी ये कहीं ना कहीं अफेक्ट कर रहा है, उसमें चेंजेस ला रहा है, ठीक। अब जैसे मान लीजिए पहले क्या, कोई मान लीजिए पर्टिकुलर एरिया है, ठीक, उसके आसपास बहुत ज़्यादा जंगल थे, ठीक, तो वहाँ पे डाइवर्सिटी क्या थी कि भाई वो पूरा मतलब ग्रीनरी है आसपास। अब हमें वहाँ पर डेवलपमेंट करना हो तो हम क्या क्या आधा से आधे से अधिक जंगल हम साफ़ कर दिए, तो वहाँ की जो डाइवर्सिटी, वहाँ का जो इन्वायरमेंट है वो कहीं ना कहीं तो अफेक्ट हुआ।
वहाँ पे लोगों की जो कल्चरल डाइवर्सिटी थी वो भी कहीं ना कहीं इफेक्ट हुई। तो बेसिकली यहाँ पे बता रहे हैं कि जो भी हम लैंड यूज, लैंड के पैटर्न में, लैंड के यूज़ पैटर्न में जो भी हम चेंजेस कर रहे हैं, ये कहीं ना कहीं हमारी कल्चरल डाइवर्सिटी प्लस हमारी लाइफ को बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट पहुँचा रहे हैं। Land degradation, landslide, soil erosion, desertification are the major threats to the environment because of the expansion of agriculture and constructive construction activities. तो इसमें बता रहा है कि देखिए अब इसमें कुछ मतलब बता रहे हैं, जैसे लैंड डिग्रेडेशन हो गया, लैंड का डिग्रेडेड डिग्रेडेड होना हो गया, लैंडस्लाइड्स होने लगी, सॉइल इरोजन, डिसर्टिफिकेशन, ये सब कुछ मेजर थ्रीट्स हैं जो हमारे इन्वायरमेंट में हो रहे हैं हमारे मतलब excess use of the land के, मतलब उनका हम, हम कह सकते हैं हम लैंड का गलत इस्तेमाल कर रहे हैं तब ना ये सब प्रॉब्लम्स आ रही हैं। अब देखिए ये जो हमारा बक्सवाहा जंगल है जो छतरपुर का है, आप अगर आप सोशल मीडिया यूज़ करते होंगे तो ऑब्वियसली आपको पता होगा वहाँ पे भी क्या किया जा रहा है। एक जंगल है तो पता चला कि भाई वहाँ पे डायमंड वगैरह पाए गए हैं, तो वहाँ पे अब माइन करके उस जंगल को पूरा साफ़ किया जाएगा, वहाँ पे माइनिंग की एक्टिविटीज़ से उसको निकाला जाएगा। तो ये कहीं ना कहीं हमारे इन्वायरमेंट को हार्म ही करेगा, वहाँ की कल्चरल डाइवर्सिटी को डिस्ट्रॉय करेगा, ठीक। वहाँ पे जो लोग कह रहे रह रहे हैं उनकी पर्सनल लाइफ में बहुत ज़्यादा चेंजेस आएंगे। हाँ, उससे थोड़ा हमारा इकोनॉमिक ग्रोथ ज़रूर होगा, बट हमारे इन्वायरमेंट को उससे बहुत ज़्यादा नुकसान होने वाला है, ठीक। तो ऐसे ही मतलब बता रहे कि हम जो ये लैंड का यूज़ कर रहे हैं ये कहीं ना कहीं हमारी लाइफ को बहुत बुरा इम्पैक्ट कर रहा है और इससे बहुत सारी इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम्स भी क्रिएट हो रही हैं जो यहाँ पे अभी मेंशन है। जैसे हमारा लैंड डिग्रेडेशन हो गया, लैंडस्लाइड्स होती है, लैंडस्लाइड बढ़ गई है, ठीक, अर्थक्वेक वगैरह भी आ रहा है, तो ये सब भी कहीं ना कहीं डिफॉरेस्टेशन के कारण ही है। सॉइल इरोजन, डिसर्टिफिकेशन, ये सब कुछ मेजर थ्रेट्स हैं जो हमारे इन्वायरमेंट में हो रहे हैं, क्योंकि हम जो लैंड है उसको एग्रीकल्चर या कंस्ट्रक्टिव एक्टिविटीज़ के लिए बहुत ज़्यादा उसमें हम तोड़ फोड़ कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा उसको हम यूज़ कर रहे हैं, इसके कारण। अब देखिए कोई भी चीज़ का अगर हम एक्सेस यूज़ करेंगे तो वो कहीं ना कहीं हमें हार्म तो करेगा ही, ठीक। ये देखिए जैसे यहाँ पे आपको चार डायग्राम्स दिए हैं, एक मिनट, हाँ तो देखिए इसमें क्या बता रहे हैं कि भाई ये कोई गांव का एरिया लग रहा है, खेत हैं, घर है, पूरे ग्रीन, फिर उसके बाद यहाँ पे पक्के मकान बन गए, देन थोड़ा और से टाउन बना, और फिर उसके बाद एक ये बड़ी सिटी बन गया। तो ओवरऑल यहाँ पे जो भी डाइवर्सिटी थी, जो भी यहाँ पे लैंड की फर्टिलिटी थी, कल्टीवेशन थी, ये सब तो पूरा डिस्ट्रॉय हो गया ना, ठीक। चलिए आगे देखते हैं, changes in land use over time. इसमें बता रहे फिगर में कि भाई लैंड के यूज़ में कितना चेंजेस आया टाइम के साथ, ठीक। अब यहाँ पे हमारा नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट होता है जो कि है conservation of land रिसोर्स, मतलब हम लैंड रिसोर्स को कैसे कैसे कंजर्व कर सकते हैं, ठीक। तो चलिए देखते हैं। तो growing population and their ever growing demands has lead to a large scale destruction of forest cover and arable land has created a fear of losing this natural resource. तो इसमें कह रहे हैं कि जो हमारी ग्रोइंग पॉपुलेशन है और हमारी जो इतनी ज़्यादा डिमांड है लैंड की, वो कहीं ना कहीं हमारे इन्वायरमेंट के लिए, हमारे आ, मतलब नेचुरल डाइवर्सिटी के लिए कहीं ना कहीं वो थ्रेट साबित हो रहा है। कि हमको ऐसा लग रहा है कि कहीं ना मतलब कहीं फ्यूचर में अगर हम इतना ज़्यादा एक्सेस यूज़ करेंगे तो कहीं हमारे जो नेचुरल रिसोर्स है वो कहीं ये लैंड जो एज ए नेचुरल रिसोर्स है कहीं ख़त्म ना हो जाए। जो हमारी डाइवर्सिटी है, जो हमारे कुछ पेड़ पौधे हैं जो बचे हैं, ये सब कहीं ख़त्म ना हो जाए। Therefore the present rate of degradation of land must be checked. इसीलिए वो कहीं कल को ख़त्म ना हो जाए हमारे फ्यूचर जनरेशन के लिए, या उसमें बहुत ज़्यादा वो कम ना हो जाए, तो उसको बचाने के लिए हमें जो ये लैंड का डिग्रेडेशन रेट है उसको बार बार टाइम टू टाइम चेक करते रहना चाहिए, ठीक। इसमें ये बता रहे हैं कि इसमें पहला हमारा क्या मिल गया कि भाई डिग्रेडेशन रेट को टाइम टू टाइम चेक करते रहना चाहिए। Afforestation, land reclamation, regulated use of chemical pesticides and fertilizer and check on overgrazing are some of the common methods used to conserve land resources. इसमें बता रहा है कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाने चाहिए, लैंड रिक्लेमेशन करना चाहिए, ठीक। और जो हमारे केमिकल फर्टिलाइजर्स और पेस्टिसाइड्स हैं इनका यूज़ में भी कमी लानी चाहिए कि मतलब इनको लिमिटेड ही आप यूज़ करिए। ऐसा नहीं है कि आपको मतलब ज़्यादा कल्टीवेशन चाहिए तो आप इसको मन मर्जी डाल दें, ऐसा नहीं है। आपको इसको रेगुलेशन के साथ, इसको लिमिटेशन के साथ यूज़ करना चाहिए। और जो ये लोग ओवर गेजिंग करते हैं, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा जानवर ले जाके कहीं भी चराने लगते हैं, तो ये ओवर गेजिंग के भी, भी हमें ध्यान देना चाहिए। ये कुछ कॉमन मेथड्स बता रहा है कि भाई हम लैंड रिसोर्स को कैसे कंजर्व कर सकते हैं, ठीक। तो आज के लेक्चर में हमने क्या-क्या पढ़ा? हमने पढ़ा लैंड का यूज़, ठीक, उसको देखा, उसको डिटरमाइन किया, उसको क्लासीफाई किया और देखा conservation of land. I hope कि आपको अच्छा लगा हो। Thank you for watching and stay tuned with us.